आप देख रहे हैं Dharma Shiksha. आइए जानते हैं aaj ka panchang.
मित्रों, ओम श्री गणेशाय नमः। आइए जानते हैं शनिवार यानी कि 17 सितंबर 2022 का संपूर्ण विस्तृत और सटीक पंचांग जानते हैं। हमारा जो भारतीय ज्योतिष पंचांग होता है वो होता है सूर्योदय, सूर्यास्त, चंद्रोदय और चंद्रयास्त पर आधारित। पंचांग एक संस्कृत का शब्द ही है जिसका शाब्दिक अर्थ होता है पांच अंकों से निर्मित, और वो पंचांग के पांच अंग होते हैं तिथि, वार, योग, नक्षत्र और करण। इन्हीं पांचों चीज़ों से मिलकर हमारे पंचांग का निर्माण होता है। किसी भी शुभ कार्य को करने के लिए हमें जरूरत पड़ती है सही मुहूर्त, सही समय और सही नक्षत्र की, और इन्हीं सभी चीज़ों की संपूर्ण और सटीक जानकारी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं, जो कि शनिवार 17 सितंबर 2022 के लिए। तो वीडियो में हमारे साथ अंत तक बने रहिए ताकि आपको संपूर्ण पंचांग की जानकारी मिल पाए। पंचांग का वीडियो पसंद आए, जानकारी अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, कमेंट बॉक्स में जय श्री गणेश जरूर लिखें। मित्रों, आज का संपूर्ण पंचांग आज आपको बताना आरंभ करूं उससे पहले आइए हम सभी मिलकर एक बार शुभकामना दे दें उन लोगों को जिनका जन्मदिन है। आपको जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं। भगवान गणेश की कृपा से आपके जीवन के सभी प्रकार के बाधाओं का अंत हो। साथ ही साथ जिनका भी आज मैरिज एनिवर्सरी है उन्हें भी मैरिज एनिवर्सरी की हार्दिक शुभकामनाएं। भगवान शिव और माँ पार्वती की तरह आप दोनों की जोड़ी हमेशा यूं ही बनी रहे। साथ ही साथ जो कोई व्यक्ति इस पंचांग को देख रहे हैं यानी कि आप, आपके लिए मैं आज के इनकी मंगलमय होने की कामना भगवान गणेश से करता हूँ। तो इन्हीं शब्दों के साथ आई चलिए आते हैं शनिवार यानी कि 17 सितंबर 2022 का संपूर्ण विस्तृत और सटीक पंचांग जानते हैं। आज है विक्रम संवत दो हज़ार उन्यासी, शक संवत 1944, कली संवत 5124, माह आश्विन माह, पक्ष कृष्ण पक्ष, ऋतु वर्षा ऋतु। आयन रहेगा आज दक्षिणायन, तिथि सप्तमी रहेगी दिन के दो बजकर छप्पन मिनट तक, तदुपरांत अष्टमी तिथि फिर आरंभ हो जाएगी। नक्षत्र रोहिणी रहने वाले दिन के दो बजकर चौदह मिनट तक, तदुपरांत मृगशिरा नक्षत्र आरंभ हो जाएगा। करण वव रहने वाले दिन के दो बजकर छप्पन मिनट तक, तदुपरांत वालव करण आरंभ होगा जो कि रात्रि के तीन बजकर सैंतालीस मिनट तक रहने वाला है। तदुपरांत फिर कौलव करण आरंभ होगा जो कि अगले दिन सुबह तक चलेगा। योग आज का रहने वाला वज्र, वज्र योग सुबह के आठ बजकर इक्यावन मिनट तक रहने वाला है। तदुपरांत सिद्धि योग आरंभ हो जाएगा। दिशाशूल आज पूर्व दिशा में रहने वाला है। पूर्व दिशा में किसी भी खास प्रयोजन से यात्रा ना करें, यहाँ पे आपको नुकसान हो सकता है। शुभ खाद्य आज का अदरक रहने वाला है। अदरक का छोटा टुकड़ा भी खाकर यात्रा आरंभ करेंगे, किसी नए कार्य को करेंगे, उसमें आपको सफलता हाथ लगेगी। चंद्र राशि वृष रहने वाले, वृष राशि में चंद्रमा रात्रि के तीन बजकर बाईस मिनट तक रहेंगे। तदुपरांत चंद्रमा का मिथुन राशि में प्रवेश हो जाएगा।
भारतीय ज्योतिष पंचांग में आज रात्रि कहने का अर्थ ये नहीं होता है कि जो सुबह सुबह रात्रि में तीन बजकर बाईस मिनट हुआ, नहीं। आज रात्रि मतलब आज पूरे दिन के बाद जो आज रात्रि आएगी, उस आज रात्रि में जो आएगी तीन बजकर बत्तीस मिनट, उसकी बात मैं कर रहा हूँ, तब जाके वृष राशि में चंद्रमा से जाके मिथुन राशि में प्रवेश होंगे। तो कहने का मतलब है आज पूरे दिन चंद्रमा वृष राशि में रहेंगे, रात्रि में भी पूरी रात्रि लगभग लगभग रहेंगे ही रहेंगे। तीन बजकर बाईस मिनट के बाद ही मिथुन राशि में प्रवेश होगा। तो इसमें किसी प्रकार के कन्फ्यूजन में नहीं रहना चाहिए। कुछ आपके भी प्रश्न होते हैं तो कमेंट बॉक्स आपका अपना है, जिज्ञासा हो तो ज़रूर पूछें। आप सही चीज़ें जानेंगे तो ही सही चीज़ें समझ पाएंगे, नहीं तो इंटरनेट से देखकर पंचांग बताने वाले तो बहुत सारे हैं गुमराह करने के लिए। तो अपने यहाँ ऐसा नहीं है, कमेंट बॉक्स आपका अपना है, ज़रूर पूछें। व्रत त्योहार में आज है जीवित पुत्रिका व्रत। मिथिलांचल में जहाँ पे सप्तमी युक्त अष्टमी का व्रत रखा जाता है। साथ ही महालक्ष्मी व्रत है और विश्वकर्मा पूजा भी आज है। कन्या संक्रांति भी आज है। कन्या संक्रांति क्यों, आइए आगे जान लेते हैं। सूर्य राशि की बात करें, सूर्य सिंह राशि में है आज रात्रि के दस बजकर बयालीस मिनट तक। तदुपरांत सूर्य का फिर कन्या राशि में प्रवेश हो जाएगा। तो चूंकि सिंह से सूर्य का कन्या राशि में प्रवेश हो रहा है तो इसे कन्या संक्रांति कहेंगे। मकर संक्रांति के समय में भी ऐसा ही होता है, मकर राशि में सूर्य का प्रवेश होता है तो उसे मकर संक्रांति कहते हैं, जिसका कि त्यौहार हम सभी मनाते हैं। सूर्य नक्षत्र की बात करें, उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र में सूर्य रहेंगे और सौर माह भाद्रपद माह रहने वाला है। सूर्योदय और चंद्रोदय पर नजर डालें तो सूर्योदय होगा सुबह के छह बजकर छह मिनट पर, सूर्यास्त शाम के छह बजकर चौबीस मिनट पर रहने वाला है। चंद्रोदय होगा रात्रि के ग्यारह बजे और चंद्रयास्त दिन के बारह बजकर इकतालीस मिनट पर होने वाला है। ये तो थी सूर्योदय और चंद्रोदय की बात। आइए भी एक नजर डालें आज के ShubhChoghadiya की स्थिति पर। आज का शुभ समय रहने वाला है सुबह के सात बजकर अड़तीस मिनट से लेकर सुबह के नौ बजकर ग्यारह मिनट तक। चर समय आज का दिन के बारह बजकर पंद्रह मिनट से लेकर दिन के एक बजकर सैंतालीस मिनट तक रहने वाला है। लाभ समय आज का दिन के एक बजकर सैंतालीस मिनट से लेकर दिन के तीन बजकर बीस मिनट तक रहने वाला है। और आज का अमृत समय दिन के तीन बजकर बीस मिनट से लेकर शाम के चार बजकर बावन मिनट तक रहने वाला है। ये तो थी आज की ShubhChoghadiya. आइए भी एक नजर डालें आज के राहु काल और गुलिक काल की स्थिति पर। राहु काल एक अशुभ समय होता है। यह रहने वाले दिन के नौ बजकर ग्यारह मिनट से लेकर दिन के दस बजकर तैंतालीस मिनट तक। इस समय में भी कोई भी नया कार्य आरंभ करेंगे तो उसमें आपको असफलता लग सकती है। लेकिन गुलिक काल शुभ मुहूर्त होता है। ये रहने वाले दिन के यानी कि सुबह के छः बजकर छः मिनट से लेकर सुबह के सात बजकर अड़तीस मिनट तक। इस समय में कोई भी नया कार्य आरंभ कर सकते हैं आप, इसमें आपको सफलता लगेगी। अभिजीत मुहूर्त की बात करें तो अभिजीत मुहूर्त भी एक शुभ मुहूर्त होता है। ये रहने वाले दिन के ग्यारह बजकर पचास मिनट से लेकर दिन के बारह बजकर चालीस मिनट तक। इस समय में भी कोई भी नया कार्य आरंभ कर सकते हैं आप, इसमें भी आपको सफलता लगेगी।
विजय मुहूर्त की बात करें तो विजय मुहूर्त आज दिन के दो बजकर अट्ठारह मिनट से लेकर दिन के तीन बजकर सात मिनट तक रहने वाला है। गोधूली मुहूर्त आज शाम के छः बजकर बारह मिनट से लेकर शाम के छः बजकर छत्तीस मिनट तक रहने वाला है। प्रदोष काल आज शाम के छः बजकर चौबीस मिनट से लेकर रात्रि के आठ बजकर चौवालीस मिनट तक रहेगा। और आज का ब्रह्म मुहूर्त सुबह के चार बजकर तैंतीस मिनट से लेकर सुबह के छः बजकर सात मिनट तक रहने वाला है। तो मित्रों, यहाँ पे मैंने आपको आज का संपूर्ण विस्तृत और सटीक पंचांग बताया है। इसी तरह की अन्य ज्ञानवर्धक वीडियो के लिए जुड़े रहें Dharma Shiksha के साथ और देखते रहिए Dharma Shiksha. जय माता दी।